Welcome to power e YouTube channel. आज हम रिव्यू करेंगे farmtrac champion बयालीस वैल्यूमैक्स। साथ ही जानेंगे कि वैल्यूमैक्स और सुपर मैक्स में क्या क्या दिया गया है, इसके बारे में फुल डिटेल में बात करेंगे, तो आप वीडियो का अंत तक जरूर देखिए। इसकी लुक की बात की जाए तो लिखा गया है farmtrac, उसी के आगे चैंपियन, उसी के नीचे वैल्यूमैक्स और उसी के आगे लिखा गया है क्लासिक स्मार्ट और उसी के नीचे लिखा गया है 20 सालों से चौवन देशों में इसे एक्सपोर्ट किया जाता है। उसी के आगे आप हेडलाइन देखेंगे तो ओल्ड स्टाइल लुक दिया गया है, जैसे पहले farmtrac बयालीस के अंदर दिया जाता था। उसी के बाद हम इसकी साइलेंसर को लुक देखा जाए तो ओल्ड स्टाइल लुक दिया गया है। उसी के आगे आपको एयर क्लीनर दी गई है। उसी के आगे farmtrac की ब्रांडिंग दी गई है। उसी के आगे इस पर की बात की जाए तो कंपनी फिटेड बम्पर दिया गया है इसके अंदर। उसी के आगे हम स्टीयरिंग की बात की जाए तो इसके अंदर मैकेनिकल स्टीयरिंग दिया गया है। इसके अंदर पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन भी आता है, आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब हम इसकी इंजन की बात की जाए तो इसके अंदर बयालीस एच पी थ्री सिलेंडर का इंजन दिया गया है, जो कि अपनी मैक्सिमम पावर बाईस सौ रेटेड आरपीएम पे प्रोड्यूस करता है। उसी के बाद हम इंजन की लुक देखा जाए तो आप सामने इनलाइन पंप दिया गया है, उसी के नीचे आपको सिंगल डीजल फिल्टर दिया गया है। उसी के ऊपर आप देखेंगे कि वाटर सेपरेटर भी लगाया गया जो पानी को अलग करने के लिए दिया गया है। उसी के बाद हम इसकी ब्रेक की बात की जाए तो इसके अंदर ऑयल इमर्स डिस्क ब्रेक दिया गया है। उसी के बाद हम इसके दूसरे साइड से देखें तो आप देखेंगे कि पैंतीस एम्पियर का अल्टरनेटर दिया गया है। उसी के नीचे हाइड्रोलिक पंप दिया गया है जो सत्ताईस एल पी एम फ्लो के साथ आती है। उसी के नीचे आपको इंजन ऑयल फिल्टर और सेल्फ मोटर दी गई है। उसी के आगे आपको बैटरी बॉक्स दिया गया है। उसी के ऊपर हाइड्रोलिक फिल्टर दिया गया है। उसी के आगे इसके मडगार्ड पे मेंशन किया गया है सबसे कम तेल की खपत। उसी के आगे हम इसकी क्लच की बात की जाए तो इसके अंदर सिंगल क्लच दिया गया। सुपर मैक्स लेते हैं तो इसके अंदर डुअल क्लच दिया गया है। उसी के बाद हम इसके ऊपर सर का देख लेते हैं। ऊपर से देखने में ओल्ड स्टाइल लुक दिया गया है, जैसे पहले दिया जाता था। उसी के बाद इसकी फ्यूल टैंक की बात की जाए तो 45 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है और इसके अंदर एक न्यू चीज़ लगाई गई है twenty four by seven call centre. इसके अंदर एक बटन दी गई है जिसके मदद से आप आपके ट्रैक्टर में कोई भी खराबी आती है तो आप कंपनी से एक बटन दबाकर जुड़ सकते हैं और इसके कॉन्टैक्ट आसानी से कर सकते हैं। उसी के बाद हम इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात की जाए तो एक साइड हावर्स मीटर दिया गया है जो डिजिटल के अंदर दिया गया है, बाकी सब मीटरी डिजाइन में दिया गया है। और इसी के आगे हम स्टीयरिंग के नीचे देखें तो मोबाइल चार्जर करने के लिए पॉइंट दिया गया है और इसी के राइट साइड में आप देखें तो हैंडरेस्ट और बटन दी गई है और उसी और उसी के ऊपर मिरर दी गई है और उसी के लेफ्ट साइड में देखें तो हॉर्न के लिए और लाइट के लिए बटन दी गई है और उसी के राइट साइड में देखें तो इंजन स्टॉपर और की स्विच का दिया गया है।
उसी के बाद इसके प्लेटफॉर्म की बात की जाए तो बीच में थोड़ा सा बम दिया गया है, लेकिन ये बहुत ही पतले डिजाइन में बनाया गया है। इसके अंदर आपको कोई भी दिक्कत चलाने में नहीं आएगी। और इसकी गियर बॉक्स की बात की जाए तो आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स का सेंटर शिफ्ट कॉन्स्टेंट में गियर बॉक्स दिया गया है, जो कि लंबे समय से इसके अंदर यही आ रहा है। बयालीस एच के अंदर कोई भी company constant mesh gear box नहीं देती है। उसी के नीचे आप देखें तो पार्किंग ब्रेक दिया गया है, जैसे पैडल प्रेस करने के ऊपर करने के बाद हैंड ब्रेक लग जाता है। उसी के नीचे हाइड्रोलिक ट्रांसपोर्ट लॉक दिया गया है। उसी के बाद हम इसके हाइड्रोलिक की बात की जाए तो इसके अंदर एडीडीसी हाइड्रोलिक दिया गया है। इसके अंदर दो लीवर दिए गए हैं, एक पोजीशन कंट्रोल, दूसरा ड्राफ्ट कंट्रोल। पोजीशन और ड्राफ्ट कंट्रोल से किसी भी इम्प्लीमेंट को आप आसानी के साथ चला सकते हैं। और उसी के पास में आपको डीसीबी वॉल के लिए लीवर दिख जाएगा, जिससे आप ट्रॉली को ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब हम इसके लेफ्ट साइड देखा जाए तो सीट को एडजस्ट करने के लिए ये लीवर दिया गया है और इसी के नीचे आपको पीटीओ लीवर दिया गया है, जिसे आप पीछे करते हैं तो 540 की पीटीओ ऑन हो जाएगी, जो कि 540 आरपीएम पर रोटेट होगी। इसकी हाइड्रोलिक की बात की जाए तो इसके अंदर टू पॉइंट सेंसिंग के साथ हाइड्रोलिक दिया गया है, जो हो, दो होल में आप सेंस कर सकते हैं हाइड्रोलिक को। और इसी के बाद इसकी पीटीओ एचपी की बात की जाए तो सैंतालीस पॉइंट तीन एच की पीटीओ पावर दी गई है इसके अंदर, जो कि 540 आरपीएम के साथ रोटेट होगी। इसी के बाद हम इसकी रियर एक्सल की बात की जाए तो इसके अंदर सिंगल रिडक्शन दिया गया है। इसके अंदर बुल पिनियन रिडक्शन या फिर ई रिडक्शन नहीं दिया गया है, जो कि आप देखेंगे कि टायर के पास में इसके ब्रेक बॉक्स दिया गया है। और इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात की जाए तो 1500 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी दी गई है। अगर आप सुपर मैक्स वेरिएंट लेते हैं तो उसके अंदर 1800 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी आपको मिल जाएगी। उसी के बाद ये क्यूआसी कपलर दिया गया है, जिसे आप ट्रिपिंग ट्रॉली को आसानी से उठा सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं farmtrac tractors के बारे में। तो ये एस्कॉर्ट की पहली ब्रांड है farmtrac और दूसरी ब्रांड है पावर ट्रैक। अब बात करते हैं farmtrac के बारे में। तो farmtrac उन जगहों पे ज़्यादा यूज किया जाता है जहाँ जहाँ पे थ्रेसर का यूज ज़्यादा किया जाता है और ट्रॉली का यूज ज़्यादा किया जाता है। तो ये दूसरे ट्रैक्टरों के कंपेरिजन में बहुत कम तेल खाते हैं। farmtrac का सबसे ज़्यादा पॉपुलर ट्रैक्टर farmtrac 45 और farmtrac 60 ज़्यादा पॉपुलर ट्रैक्टर है। अगर दोस्तों अगर farmtrac का आप कोई भी ट्रैक्टर लेना चाहते हैं तो आप हमारे डीलर से ले सकते हैं। j b s traders नाम से शोरूम है। इसका एड्रेस उत्तर प्रदेश ghazipur रौजा गोरखपुर हाईवे।